नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते कुम बराश्ची वालों दोस्वों आपकी पूरी जिन्दगी की कहानी इश्व व्यक्ति के हाथों में लिखी है जीए दोस्तों, हम आप शिभी को बता दें, कि शमें रहतें आप इश्कों पहचान लें, आपकी जिन्दगी बदल जाएगी, यो के हैं तो आपकी जिन्काल में आने वाले शिभी की रेकलापों को आप सोच पाएंगे, इस परकार आपको कौन से कारे को करने हैं, कौन से शा शहरा बन सकता है आपके आगे पीछे हर जगह आपको मदद करेगा तो दोस्तों बिल्कुल भी आज की वीडियो को मिश ना करें और दोस्तों सुरू सुरी कर अंद तक इन्हें जरूर दिखेगा जिए दोस्तों हम आप शबी को यह दावी करिशाद बता सकते हैं कि अगर यकिन मानी आपको यह बात तो पता चलेंगे ही कि कौन सा व्यक्ति आपके लिए जिन पर भरुशा कर सकते हैं और केशिए आपकी जंगी काहानी इस व्यक्ति के हाथ में लिखी हुए है तो दोस्तों शबी विसेज जनकरें इस वीडियो में है तो दोस्तों अंत तक देखन आपका दायित होगा है जए दोस्तों और अच्छे बात करते हैं शुरुआत करते है बहुत ही अच्छे बिचार से बहुत अच्छे ग्यान से जो दोस्तों जाने अंजान में हम गलतियां करते रहते हैं और वहष में एक अच्छी बात हैं हमारे जिनकाल में कई परकार के अच्छे गुन भर देते हैं तो दोस्तों इन बातों को आप बहुत ज़्यादा गौश सुनें कि दोस्तों इश्वर ने स्रिष्टी की रसना करतेश में तीन वीचे से रसना की पहला अनाज में कीड़े पैदा कर दिये वरना लोग इनका शोने और चांदी की तरह संग्रह करते दूसरा मिर्थियों के बात शरीर में दुर्गन उत्पन कर दी वरना कोई अपने प्यारों क उस후 कभी भी जलाता या फिर दफन नहीं करता दोसों श्रह जीवन में किशी भी प्रकार के शंकट या पिशन प्रोना और शमय की शाथ भूलना दिया हैं जने मग वरना जीवन मैं निराशा हो अंधकार ही रहता कभी भी आश्या में प्रश्णता या जिनिक ऐसित्हार न तो ये दोसों जगे शाद बात करते हैं कि कौन शव्यक्ति है जिसके आहतों में आपकी पूरी जिन्दगी की कहाने लिखी है जे दोसों जो आपके किशमत को चमकाश रखती है जे दोसों उशे पहले दोसों जानते हैं कौन से लोग है जिनके उपर आपको बिल्कुल भी यक कि तरह सोने को रगड़कर काट कर आग में तपा कर पीट कर परखा जाता है उसी तरह पर वहाएं चार बातें ध्यान दोशन हम पर देख लेना चाहिए कि दोस्तों एषा माना गया है कि जिन लोगों में त्याग की भास नहीं होती है वे लोग कभी अच्छे इंसान नहीं बन पाती जियंकि दोस्तों अगर आपकी जुनकाल में कोई भी व्यक्ति है जिनको आप लगातार मदद करते आ रहे हैं और दोस्तों उनके तरब शे आपको कोई भी शहता अभी तक नहीं मिली है तो दोस्तों इस बात से यह पता चलता है कि दोस्तों उनके अंदर त्याग की भावना बिल्कुल ही नहीं है शिर्फ और शिर्फ हुआ आपसे लाब ले रहा है वो बिल्कुल भी अपना लाब आपको नहीं दे रहा है बिल्कुल भी त्याग नहीं कर रहा है तो दोस्तों इस व्यक्ति से आपको बिल्कुल ही दूर रहना चाहिए कि दोसों है शिवी वक्ति हैं जो कि शिप आप से काम निकल वाएंगे और काम निकलने के बाद पीट दिखा कर आगे सल देंगे जिया दोसों किसी को जाने पहचाने या उसके चरित के बारे में जनकारिनों होने पर उन लोगों से दूरी बनाकर रखनी चाहिए कि दोसों इंसान किसी की सेरत देखे बिना उश पर भरुषा कर ले तो उसके शाथ रहने वालों को भी उशी नजर से देखा जाएगा जो की शहीने होगा जे दोस्तों कि अगर एशे इंसान के आप शात रहेंगे जिनके आप पहचान अच्छी तरह से नहीं कर पाए हैं जिनको आप अच्छी तरह से जांच परक नहीं कर पाए हैं तो दोस्तों हो शकता हुआ इंसान चोर हो शकता हो या पिर किशे परकार की मुझरिम हो शकता हो त इक अ करेंगे दो में उन पाँ जो इनसान को समझे नहीं पाई ho जिनक़ फ़ेख़े करने पाएं Хण करनें पाई ho दोस्तों उन faith वर्यक्ती हैं , जो कि आपके अपकी ब्लती की जिस्णा को बदलतीung अच्छी राश निकालकर बुरे राप पर ले जाते हैं और दोस्तों, आकर चलकर आप बहुत ज़्यादा पज़ताते हैं और दोस्तों तब तक देर उच्ची की रहती है दोस्तों, और आपके जोनकाल में यूशे वैक्ती है तो इन से दूरी बना कर रखे और नहीं भी है तो दोस्तों ऐसे इंसान पर आप बिल्कुल भी पिश्वाश ना करें इसके साथ दोस्तों आप शिकूँ बता दे कि इस अब लोगों में बहुत शारी गुन और आवकुन होते हैं लेकिन बहुत शारी लोगों में एसके कुछ बुराई होते हैं एसके कुछ बूरी आते होती है जो कि उशे एक नो एक दिन ले डूपती है तो दोस्तों एसके रहते हैं जब उनको एक ना एक दिन उनकी बुराई ले डूबेगी तो दोसों कहीं न कहीं उनके पचड़े में आप भी पड़ जाएंगे तो दोसों जान बुझकर ही आपको बिल्कुल भी अपने हाथों जहर ना पिये अपने ही पेरों पर कुलारी ना मारे तो दोसों इस शात आप अभी चोड़ें वेके उसुष्ति के हाँधों में श्रूप आपकी भर्वादी ही लिकी है तो लो इस व्यक्ति से आप बिल्कुल ही दूरै रहें इसके साथ दोसरो जिन लोग के अंदर आंकार की भावनँ होती है वो किसी के भरोश्य के लाइक नहीं होते हैं जे दोस्तों आपकी शमाज में आपके आश्पडोश में अगर कोई अशाव्यक्ती है जो कि दोस्तों आपसे बहुत अच्छी तरीकिशे बाते करते हैं बहुत अच्छी तरीकिशे आपसे मिलते जुलते हैं लेकिन दोस्तों उन पहुचेगी कहीं ने कहीं दोस्व आपको अपने अंदर एशा लगेगा कि हम यह चीज़ कर नहीं सकते और दोस्व आपके अंदर नेकेटिव उठ्जा भी उत्वपनिंसे होता है तो दोस्व जो भी एहंकारी इंसान है दोस्व उनसे दूरी बना करकें कि दोस्व एहंकार इश्वर का भोग है जिस व्यक्ति ने भी एहंकार किया है दोस्व उनका शर्वनास निश्चित हुआ है तो दोस्व एहंकारी व्यक्ति के भी आप शाथ ना रहें कि दोस्व इस व्यक्ति के हाथों में आपकी बरवाद लिगी है इसके उपरान दोस्व जो भी व्यक्ति आपके जुनकाल में एशे हैं जो जरुत से ज्यादा मीठे बोलते हैं और दोसों आपको अपने बातों में भशा लेते हैं और शमय आने पर दोसों आपको दोखा भी देते हैं तो दोसों इसे लोग के मदर वैवार के चलते आप इनके उपर बहुत जल्दी विश्वास कर ल जिनके उपर आपको विश्वास करना चाहिए और इनके हमें आपके जिन्गी की पूरी कहानी लिखिया है जैंदोसों आपको बता दे की करम जिस व्यक्ति के अच्छे कर्म है, आप श्भिकी जुनकाल में जो भी व्यक्ति ऐसे हैं जिनके अच्छे कर्म है, वा लोगों से सच्चे बोलकर पेश कमाते हैं, ना ही चोरी डगरती ना ठगी करते हैं दोसों ये से व्यक्ति पारप आँख मुंद कर विश्वास करें और दोसों यही व्यक्ति है जिनके हाथों में आपकी जिन्दगी की पूरी कहाने लिखी होती है और दोसों ये से व्यक्ति जो आपको पुराईयों के राह से हंटा कर अच्छायों के राह पर ले जाएंगे ज तो दोस्तों जो भी व्यक्ति आपकी जुनकाल में ऐसे हैं, जिनके अच्छे कर्म हैं, अच्छे कारी करते हैं, तो दोस्तों उन्हों पर आप आँख मूद कर विश्वास कर सकते हैं, उनसे सलाह मंग सकते हैं, कि आप कौन से कारी करें, कौन से कारी नहीं करें, दोस्तों वे लेट पेचे आपको आच्छायें करते हैं जे दोस्ों दूसरे के दुवारा आपको यहां बात पता चलती है कि उष्वेक्ति ने दोसों आपका भी जीवन देखते ही देखते बदल जाएगा और दोसों बुराई के राशी हटकर आप शिवी का जीवन खुशियों के अर जाएगा अच्छाईयों के अर जाएगा दोसों आप उने जुनकाल में इस श्य वेक्तियों की पहचाल करें